दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। दोस्तों आज की इस वीडियो में वार्षिक परीक्षा 2024 विषय विज्ञान कक्षा 8 के विद्यार्थियों के लिए ये रियल प्रश्न पत्र आप सभी के लिए प्रस्तुत है। प्यारे बच्चों, वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जरूर देखिएगा। ये पेपर आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपके विद्यालय में के सीरीज का प्रश्न पत्र आता है तो सेम इसी प्रकार का प्रश्न पत्र आएगा, आप लोग इसको ज़रूर तैयार करके जाएँ। आइए देखते हैं। सबसे पहले निर्देश दिए गए हैं कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रश्नों के अंक उसके सम्मुख निर्दिष्ट हैं, ये आपके निर्देश दिए गए हैं, ध्यान रखिएगा। पहला प्रश्न है, सही विकल्प छांटकर उत्तर लिखिए। इसमें आपको पांच प्रश्न बहुविकल्पीय दिए जाएंगे, जिसमें से सही विकल्प को छांटकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। तो का प्रश्न है, एक कोशिका जीव का उदाहरण है। तो एक कोशिका का मतलब है एक कोशिकीय जीव कौन सा है, मनुष्य, हाथी, अमीबा या फिर बरगद। तो अमीबा जो होता है वो एक कोशिकीय जीव होता है। थर्ड ऑप्शन आपका इसमें सही है। खा क्वेश्चन दिया गया है कि बाह्य निषेचन होता है मेढक, गाय, मनुष्य या फिर बकरी में। तो मेढक में बाह्य निषेचन होता है, पहला ऑप्शन इसका सही है। एस्ट्रोजन है अंतःस्रावी ग्रंथि, स्त्री हार्मोन, पुरुष हार्मोन या फिर प्रजनन विधि। तो एस्ट्रोजन स्त्री हार्मोन होता है, ये आपका सेकेंड ऑप्शन सही है। घा नंबर प्रश्न है, विश्व दिव्यांग दिवस मनाया जाता है। तो विश्व दिव्यांग दिवस प्रत्येक वर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है, इसका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। अंगा नंबर क्वेश्चन है कि साहीवाल है गाय, भैंस, मछली या मुर्गी। तो साहीवाल एक गाय की प्रजाति होती है, इसमें आपका पहला ऑप्शन सही है। दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें आपको उचित शब्दों का इस्तेमाल करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। पाँच अंक इसमें आपको दिए जाएंगे। का प्रश्न है, उगाए जाने वाले एक ही किस्म के पौधे को कहते हैं। तो क्या कहते हैं, तो इसमें यहाँ पर लिखिएगा फसल। एक ही किस्म के पौधे होते हैं, जब एक साथ उगाए जाते हैं तो उनको फसल कहा जाता है। खा प्रश्न है, द्रव सभी दिशाओं में समान दाब डालता है। तो यहाँ पर लिख दीजिएगा समान दाब, ठीक, समान दाब डालता है। इसके बाद है, सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे लिख देंगे उत्तल, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, ये लिख दीजिए। प्रकृति में पाए जाने वाले चुंबक को प्राकृतिक चुंबक कहते हैं। क्या कहते हैं, प्राकृतिक चुंबक कहते हैं, ये यहाँ पे भर दीजिएगा। इसके बाद तीसरा है, सही पर सही एवं गलत पर गलत का निशान लगाकर लिखो।
सभी हाइड्रोकार्बन कार्बनिक पदार्थ हैं, ये सही है। सौर ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त नहीं की जा सकती, ये गलत है, क्योंकि सौर ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। एड्रेस बार पर वेबसाइट का नाम लिखते हैं, ये भी सही है। नेटस्केप नेविगेटर ब्राउज़र होता है, ये भी आपका सही है। फ्लोएम ऊतक जंतुओं में पाया जाता है, तो ये गलत है। फ्लोएम जो ऊतक होता है वो पौधों में पाया जाता है। तो का वाला, गा वाला और घा वाला सही है, बाकी गलत है। सही जोड़े बनाना है। चार नंबर प्रश्न, पेट्रोल से क्या चलता है? तो पेट्रोल से आपका स्कूटर चलता है। कोयला तापीय विद्युत घरों में इस्तेमाल किया जाता है। जलाशय पर बांध ये जल विद्युत संयंत्र के लिए बनाए जाते हैं। डीजल, डीजल के द्वारा बस चलती है और वायु से पवन चक्की चलती है। तो इस प्रकार से आप मिलान कर लेंगे, पाँच अंक आपके पूरे हो जाएंगे। पांचवा प्रश्न है, किन्हीं पांच खंडों का उत्तर दीजिए। वाइड एरिया नेटवर्क क्या है, पहला प्रश्न। दूसरा है, सीमित तथा असीमित ऊर्जा के तीन तीन उदाहरण लिखो। पेट्रोलियम गैस किन गैसों का मिश्रण है। चुंबक के चार गुण लिखो। नेत्र दोष किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, नाम लिखो। अमीटर तथा वोल्ट मीटर में दो अंतर लिखो। तो इसमें से कोई भी आपको पांच हल करना है। यहाँ पे छः दिए गए हैं, जिसके लिए आपको पाँच तिया पंद्रह अंक दिए जाएंगे। लास्ट प्रश्न छः नंबर है, इसमें आपको दो प्रश्न हल करने हैं और जिसके लिए आपको पंद्रह अंक दिए जाएंगे। पहला एक सवाल है, एक हाथी का भार पच्चीस सौ न्यूटन है, इसके अलावा तलवों का क्षेत्रफल जीरो पॉइंट दो पाँच मीटर स्क्वायर है, तो उसके द्वारा आरोपित दाब की गणना कीजिए। खा है, फसल चक्रण से आप क्या समझते हैं, और गा कहता है कि परिवार विरोध विधियों का प्रसार किस प्रकार किया जा रहा है। तो इसमें आपको कोई भी दो प्रश्न हल करने हैं। तो ये बच्चों रहा आपका विज्ञान का प्रश्न पत्र। अगर आपके विद्यालय में ये के सीरीज का प्रश्न पत्र आता है तो सेम यही प्रश्न पत्र आएगा, अदरवाइज आप लोग इस प्रश्न पत्र को तैयार कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न प्रश्न पत्र में दिए गए हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।